नमस्कार दोस्तों, आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सब का तहे दिल से शुक्रिया और अगले 8-10 मिनट में आप से जुड़े रहने की कोशिश करूँगा राजिस्थान में बीजेपी 25 में से 11 लोगसबा की सीटें के उपार गई ये जानने की हो सकता है कि बीजेपी के कारेकरता में हो, हो सकता है बीजेपी के समर्थक में हो, हो सकता है बीजेपी के फ्लोटिंग वोटर में हो लेकिन BJP के नेताओं को ये जानने की हार की बजह के कारण जानने की कोई जरूरत नहीं है कोई आवशकता महसूस नहीं हो रही आप कहेंगे कि क्यों जरूरत महसूस होगी उनको तो हार के असली कारण पता है बात ये भी नहीं है बात ये है कि BJP को लग रहा है कि जनता के बीच, कारकरताओं के बीच ये मैसेज देना जरूरी है कि सीटे कम आए गई ही हो भले ही लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता जिस ठसके से राज चल रहा है दूसरा BJP को लगता है कि असली कारणों में जाओगे तो आपस में एक दूसरे नेताओं में खामिया निकालनी पड़ेंगी आपने ये गलती की, दूसरा केगा आपने ये गलती की तो इससे ब्लेम गेम शुरू हो जाएगा आरोप रत्यारोप का सिलसला शुरू हो जाएगा और ऐसे में पार्टी का कोई भला नहीं होगा किसी समस्या का कोई समधान नहीं निकलेगा उल्टे ने सिरे से खेमे बाजी ने सिरे से धड़े बाजी ने सिरे से एक तरह से एक दूसरे के प्रती व्यक्तिकत तो अपने आप में ये हैरानी की बात है तो अब किया क्या जाए तो जैसे राजस्तान में बीजेपी की बैठक हुई हार के कारणों की स्वमीक्षा के लिए शिवराज सिंग चोहान के इंदर से एक-एक आगमी भेज रहे हैं के गले उतरेगी नहीं उतरेगी पता नहीं सिर्फ शिवराज सिंग चोहान ने नहीं कहा बलकि विने सहस्त्र बुद्धे जो राज्य के इलक्षन के प्रभारी थे उन्होंने भी यही बात थी हैरानी की बात है कि पडोस के राजे उत्तर पदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितेनात ने भी अपनी जगा ये बात की दूसरा का जा रहा है कि कॉंग्रेस ने क्या किया 99 सीटे आ गई लेकिन कॉंग्रेस जहां जहां बीजेपी से लड़ी वहां तो उसकी सीटे बहुत कम है वहां तो उसका स्ट्राइक रेट सिरफ 26 परसंट है तीसरा का जा रहा है कॉंग्रेस भसमासुर है पैरसाइट है परजीवी है अपने साथियों दलों का वोट खा रही है चौथा का आ जा रहा है देखिए हमारे प्रधान मंत्री जी की पॉपलरिटी में कोई कमी नहीं आई है ट्विटर पर ही एक्स पर ही देखिए दस करोड के आज पास फॉलोवर हो गए है चौथा सबसे बड़ी बात जो कही जा रही है कि सविधान को लेकर जूट बोला गया ब्रह्म फेलाया गया अववाएं फेलाई गए और आरक्षन खत्म हो जाएगा लेकिन जवाब नहीं देते बीजेबी के नेता कि अगर वहाँ से अफवाएं फेलाई गई तो उन अफवाओं को बढ़ावा देने का काम तो बीजेबी के नेता नहीं ही किया जवाब नहीं देते कि मोधी की पॉपुलारिटी विश्व गुरू की पॉपुलारिटी इतनी है तो वोट परसंटेज हर राज्ये में कम क्यों हुआ सीटें इतनी सारी 63 सीटें उत्तर भारत के राज्यों से अकेले जहां बीजेबी मजबूस स्थिती में मानी जाती थी वहाँ पर क्यों हार गई अगर उड़ीसा में कहानी नहीं पलटती अगर चंदरबाबू नैडू के साथ का गडबंदन काम नहीं आता तो आज कुछ भी हो सकता था तो एक बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या बीजेबी की स्थिती उस शतुर मुर्ग की तरह हो गई है जो तुफान आने पर रेत में सर छुपा कर बैड़ जाता है तुफान अपने आप गुजर जाएगा विधान सवा के पांच राज विधान सवा के उप चनाव बाकी है उसके लिए वसंद्रा राजे से मिलने गए थे भजनलाल शर्मा लेकिन बातों ही बातों में इशारा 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 कि वो चनाव प्रचार नहीं करेंगी कुछ इस तरह की बातें आ रही है दस दिन हो गए जो मियाद दी थी डॉक्टर किरोडी लाल मीना को यह यूं कहा जाए कि डॉक्टर किरोडी लाल मीना ने जो मियाद दी थी राज्टी अध्यक जेपी लाल मीना को वो खत्म हो गई है लेकिन ना तो डॉक्टर किरोडी लाल मीना ने अपना स्तीफा वापस लिया है ना ही मुख्यमंत्री ने उनका स्तीफा स्विकार करके राज्यपाल के पास भीजा है उल्टे पूरे विधानसबा सत्र के बजट सत्र के दोरानबुर सदन में उपस्तित नहीं रहेंगे इस बात की मंजूरी उन्होंने ले लिए यानि माम लगता है कि पार्टी ने भी अब ये सारा कुछ डॉक्टर किरोडी लाल पर छोड़ दिया है उनको लग रहा है कि भावुप नेता है और जन्ता भावुप नेताओं को एक हद तक पसंद करती है बाकी आक्रमक शैली वाले नेताओं को पसंद करती है तो हाला कि किरोडी लाल पिरा उनको क्या मनाने की अब पोशुशे भिलकुर छोड़ दी गई यह या डॉक्टर किरोडी लाल मिरा ने अपनी तरफ से कोई डाटलाइन रख दी है अपनी को तरफ से कोई नई शर्त रख दी है ऐसा वी कुछ लोग परते के पीछे कह रहे हैं कि वो शर इसलिए हम वापस आपके साथ आ रहे हैं क्या इस तरह की ध्रम पाल सकती है बीजेपी चलिए बीजेपी से अब कॉंग्रेस के खेमे की तरफ लोटते हैं हरीस चौधरी कॉंग्रेस के एक बड़े नेता है तो राजेश पाइलट के बेटे सचिन पाइलट के प्रती प्यार और उधर या इकरार और अशो गहलो से इनकार ये उनकी थोड़ी सी आदत का स्थाई भा होता जा रहा है एक बार फिर उन्होंने सचिन पाइलट की तारीफ की जम के तारीफ की उनमें नित्तत्वे की शमता है काबलियत है काबलियत को मैं सलाम करता हूं मीडिया ने गलग शवी बनाई सचिन पाइलट की वो उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा था कि वो मुख्य मंत रहे हैं लेकिन अशोग हैलोत की जिस घंग से आलोचना की वो थोड़ा हिरानी में डालने वाली है क्या उनको थोड़ा सा हैसास हो गया है कि सचिन पाइलट को कोई बड़ी जिम्मेदारी राहूल गांदी अपनी नई टीम में देने वाले हैं दरसल जब से एहमदाबाद में राहूल गांदी ने कहा है कि कुछ रेस के घोड़े होते हैं कुछ बरात के घोड़े होते हैं तो क्या रेस के घोड़े में सचिन पाइलट राहूल गांदी की तरफ से शामिल कर लिए गए हैं क्या उस रेस के घोड़े का साथ हरीस चौधरी भी देंगे ये एक बड़ा किसी ने सरकार बचाने के लिए फोन टैप करवाया है तो वह एनाइटिक है जिस व्यक्ति ने ये फोन टैप करवाया है वो योग्य व्यक्ति नहीं है तो जिस व्यक्ति ने फोन टैप करवाया है वो योग्य नहीं है अयोग्य है किस काम के लिए योग्य है कॉंग्रेस को ने चलते चलते विधायक BJP के पत्रकार से विधायक बने गुपाल शर्माटी बात कर लेते हैं, वो जूडो शब्द का इस्तमाल किया, जूडो यानि टीका राम जूली का जा ले लिया और गोविन सिंग डोटासरा का डो ले लिया, जूडो ये किया, मैं सोच रहा था कि अगर गोविन सिंग डोटासरा का गो ले लेते और टीका राम जूली का शुरू का टी ले लेते, तो गोटी शब्द का भी इस्तमाल कर सकते थे, गोटी ज्यादा सही सटीक बैठता, गुपाल जी अगर सुन रहे होंगे तो शायद ध्यान देंगे इस तरफ, चलिए शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेर कीजिए, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया